सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।
शाला दर्पण पर से कक्षा चार छः सात नौ ग्यारह की ग्रीन शीट निकालनी है या R K S M B card download करने हैं। साथ ही class वाइज रिजल्ट दो हज़ार बाईस तेईस का ऑप्शन हुआ शुरू। जी हाँ साथियों, इस वक्त की बड़ी खबर की बात करें तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि वर्तमान में राजस्थान में सभी सरकारी विद्यालयों में, प्राइवेट विद्यालय में रिजल्ट का काम चल रहा है और रिजल्ट भी बच्चों को दिया जा चुका है। लेकिन कई सवाल ये भी सामने आ रहे हैं कि जो विदाउट जो बोर्ड class है, जैसे class चार छः सात नौ ग्यारह, इनकी ग्रीन शीट download karni he या R K S M B download karni है, अगर क्या करनी है, साथ ही विद्यालय रिकॉर्ड के रूप में क्या रखना है, तो हम बात करेंगे पूरी सभी क्लासों के लिए। तो दोस्तों बात कर देते हैं सबसे पहले class एक और दो की। तो class एक और दो का आप सभी जानते हैं कि ऑफलाइन रिकॉर्ड ही रखना है और कक्षा तीन भी इसी में शामिल है, ऑफलाइन ही होलिस्टिक रिपोर्ट कार्ड बनाकर देने हैं। बात करें कक्षा चार की, तो कक्षा चार में रिजल्ट के तौर पर R K S M B हुआ था, तो R K S M B का कार्ड ही download करके बच्चों को देना है। इसके लिए किसी भी प्रकार की ग्रीन शीट नहीं है। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, शाला दर्पण पे जाके R K S M B app जो नज़र आ रहा है, R K S M B app में चले जाइए और इसके अंतर्गत जो स्टूडेंट रिपोर्ट कार्ड ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ से रिपोर्ट कार्ड download करके बच्चों को दे सकते हैं और ये आप विद्यालय रिकॉर्ड के रूप में भी रख सकते हैं। साथ ही विद्यालय रिकॉर्ड के रूप में समेकित जो वार्षिक आकलन परिपत्र है वो भी आपने भरा होगा, वो भरना है। इसी तरह दोस्तों बात करें कक्षा छः व सात की, तो छः व सात के लिए R K S M B हुआ था, तो आर के एस एम बी का जो रिपोर्ट कार्ड है वो download करके बच्चों को देना होगा। आर के एस एम बी के लिए कक्षा चार छः व सात तीनों ही यहाँ पे शो हो रही है। तीन class के लिए आर के एस एम बी का कार्ड ही रहेगा। इसी तरह बात करें कक्षा नौ व ग्यारह की, तो नौ व ग्यारह के लिए दोस्तों आप सभी ने परीक्षा परिणाम प्रविष्टि की है, तो परीक्षा परिणाम प्रविष्टि के बाद ग्रीन शीट भी आपने download की होगी। ग्रीन शीट और रिजल्ट दोनों जनरेट हो चुके हैं, तो आपको परिणाम टैब में जाना है। उससे पूर्व दोस्तों एक और बात बता देते हैं कि कक्षा छः व सात के लिए R K S M B card तो है वो बच्चों को वितरण करने हैं, ग्रीन शीट ही रिजल्ट शीट है, तो आप विद्यालय रिकॉर्ड के रूप में कक्षा छः व सात की ग्रीन शीट रख सकते हैं। बात करें नौ और ग्यारह की, नौ ग्यारह के लिए दोस्तों परीक्षा परिणाम में जाना है, परीक्षा प्रविष्टि के अंतर्गत जाना। यहाँ पे दोस्तों एक ऑप्शन मिलता है आपको जनरेट एंड प्रिंट मार्कशीट, तो यहाँ पे आप नौवीं और ग्यारहवीं की मार्कशीट प्रिंट कर सकते हैं। कक्षा नौ के लिए दोस्तों यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ शो स्टूडेंट के ऊपर क्लिक करते हैं तो स्टूडेंट शो हो जाएंगे। शो ग्रीन शीट के ऊपर करेंगे तो ग्रीन शीट शीट शो हो जाएगी और प्रिंट रिजल्ट के ऊपर करेंगे तो बच्चे का रिजल्ट है वो प्रिंट हो जाएगा। तो बच्चे का रिजल्ट कुछ इस तरह से शो हो जाएगा। इसी तरह बात करें नए ऑप्शन की, जो नया ऑप्शन ऐड हुआ है class वाइज रिजल्ट दो हज़ार बाईस तेईस, तो class वाइज रिजल्ट दो हज़ार बाईस तेईस दोस्तों सिर्फ और सिर्फ नौवीं व ग्यारहवीं के लिए अभी शुरू हुआ है, कक्षा छः व सात के लिए नहीं है। नौ व ग्यारह में class वाइज रिजल्ट के ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो आपसे class और सेक्शन पूछ लिया जाएगा और उसके बाद साथ में रिजल्ट पास में आप देख पा रहे होंगे कि कौन सा विद्यार्थी पास हुआ है, कौन सा फेल हुआ है, ये सारे शो कर देंगे। ये class वाइज रिजल्ट रहेगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।